हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम ललित कुमार शर्मा है और Paper Hacker में आप लोगों का स्वागत है। जैसा कि आप लोगों को पता है, हम लोग BA 1st year semester one की जो लेटर राइटिंग वगैरह है वो कंप्लीट कर चुके हैं और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में भी हम पहला चैप्टर जो है पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन उसको भी कंप्लीट कर चुके हैं। आज हमारे दूसरा चैप्टर है लेटर राइटिंग। लेटर राइटिंग के जो आज हमारे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है हम उनको देखने वाले हैं और लेटर राइटिंग को हम पहले ही कंप्लीट कर चुके हैं। तो आज हम अपने लेटर राइटिंग को देखते हैं। हमारा जो पहला क्वेश्चन है लेटर राइटिंग के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में, what are the type of letter, letter के टाइप क्या होते हैं? तो official, official and personal letter होते हैं, टेक्निकल एंड ओरिएंटल होते हैं, फॉर्मल एंड इनफॉर्मल होते हैं, नन ऑफ these या फिर इनमें से कोई नहीं। तो हमारा इनमें से जो सही आंसर है वो है फॉर्मल एंड इनफॉर्मल। जो लेटर होते हैं वो क्या होते हैं, लेटर के टाइप होते हैं, लेटर के प्रकार होते हैं, ना कि ऑफिशियल एंड पर्सनल वाले ये नहीं होते, ना ही टेक्निकल और ओरिएंटल होते हैं। ठीक है, तो हमारा सही आंसर जो है फॉर्मल एंड इनफॉर्मल, ये हमारा क्या हो जाएगा सही आंसर। ठीक है, हमारे दूसरा क्वेश्चन है which letter are written for family and friends. अपनी जो फैमिली मतलब परिवार और दोस्त है उनके लिए किस प्रकार का लेटर लिखा जाता है। ऑफिशियल लेटर आप अपनी फैमिली को लिखेंगे, ओरिएंटल लेटर लिखेंगे, इनफॉर्मल लिखेंगे या फॉर्मल लिखेंगे। तो आप किस टाइप का लेटर लिखेंगे? ऑफिशियल नहीं लिखेंगे, ऑफिशियल भी नहीं लिख सकते, ना ओरिएंटल लिखते हैं और ना ही फॉर्मल। हम कैसे लिखते हैं अपनी फैमिली के लिए? हम अपनी फैमिली के लिए लिखते हैं इनफॉर्मल लेटर। ठीक है, <clears throat> जो फॉर्मल लेटर होता है वो किसी अपने निजी का निजी रीजन को बताते हुए किसी मतलब एसएसपी वगैरह, दरोगा वगैरह या डीएम वगैरह को लिखा जाता है, मतलब जो ऑफिशियल लोग होते हैं उनके लिए। हमारा जो तीसरा क्वेश्चन है वो select the correct format. Correct जो फॉर्मेट है, जो लेटर आप लिखते हैं योर मतलब तुम्हारे लिए, उसका सही फॉर्मेट क्या है। अपस्टॉप यस मतलब कहाँ लगाएंगे, इसमें मेन बात ये है, इसमें अपस्टॉप यस नहीं लगाते, या फिर योर सादा आता है, या फिर एस से पहले अपस्टॉप यस आता है, या अपस्टॉप यस सबसे बाद में आता है, या फिर आर और एस से पहले आता है। तो हमारा जब लेटर लिखते हैं तो अपस्टॉप यस योर्स में जो आता है वो किस ला, बिल्कुल लास्ट में आता है। जब हम योर्स मतलब बायो यूआर्स लिख, लिख देंगे उसके बाद में अपस्ट्रॉफी एस का उपयोग करते हैं। ठीक है, तो हमारा जो सही आंसर है वो थर्ड वाला ऑप्शन सही आंसर हो जाएगा। हमारा जो चौथा क्वेश्चन है, suppose we did not know, मतलब सपोज कीजिए कि हम नहीं जानते हैं the recipients name, मतलब जो प्राप्त करता है उसका नाम नहीं जानते हैं, ऑफ ए लेटर, लेटर को प्राप्त करने वाले का। How, how we can address the recipient, मतलब हम उसे प्राप्तकर्ता को किस किससे एड्रेस करेंगे, किससे संबोधित करेंगे, ठीक है। डियर मिस्टर या मिसेज, हेलो से करेंगे या फिर माय डियर से करेंगे या डियर और डियर मैडम से करेंगे। ना तो अगर हम किसी रिसिप्टकर्ता का नाम नहीं जानते हैं तो ना तो हम उसको डियर मिस्टर और मिसेज बुला सकते हैं, ना ही हम हेलो बुला सकते हैं और ना ही उसे माय डियर बुला सकते हैं। हम उसे क्या बुला सकते हैं, केवल और केवल डियर सर और डियर मैडम। इसीलिए हमारा ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा, ऑप्शन डी हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। हमारा जो पांचवा क्वेश्चन है, how to write an informal letter. हम इनफॉर्मल लेटर को कैसे लिखते हैं। पहला है write legally in simple language, ignore grammar, grammar को इग्नोर करके लिखते हैं informal letter, leave out the date, date को छोड़कर लिखते हैं या स्क्राइबल करके लिखते हैं। तो हमारा जो इनफॉर्मल लेटर जो लिखा जाता है वो कैसे लिखा जाता है, write legal legibly in simple language, simple English, मतलब जो सिंपल इंग्लिश में हमारा क्या है, इनफॉर्मल लेटर को लिखा जाता है। इनफॉर्मल लेटर किसके लिए लिखा जाता है, अपनी फैमिली वगैरह जो होती है उसके लिए कौन सा लेटर लिखा जाता है, इनफॉर्मल लेटर। इसे इसीलिए हम उसे किस लैंग्वेज में लिखेंगे, सिंपल लैंग्वेज में लिखेंगे। तो हमारा जो ऑप्शन ए है वो क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। छठा क्वेश्चन है the key point of a formal letter. जो फॉर्मल लेटर लिखने का जो की पॉइंट है, मुख्य मुख्य कुंजी है, is written in which part, मतलब किस पार्ट में लिखी जाती है of a formal letter. Formal के किस पार्ट में, फॉर्मल के किस पार्ट में की पॉइंट को हमारी को लिखा जाता है। तो हम पोस्ट स्क्रिप्ट के भाग में लिखेंगे, बॉडी में लिखेंगे या ओपनिंग में लिखेंगे या क्लोजिंग में, मतलब लास्ट में लिखेंगे या शुरुआत में लिखेंगे या मतलब बॉडी बीच में लिखेंगे या पोस्ट स्क्रिप्ट में लिखेंगे। तो हमारा जो सही आंसर है इसका, जो हमारा क्या चीज़ लिखी जानी है फॉर्मल लेटर में, की पॉइंट कहाँ लिखते हैं, तो फॉर्मल लेटर में जो हमारा की पॉइंट लिखा जाता है वो लिखा जाता है बॉडी में। इसलिए हमारा कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा, आंसर हो जाएगा बी सही, ठीक है। हमारा सातवां क्वेश्चन है हाउ कैन बी एड्रेस, हम किसी को एड्रेस कैसे करेंगे, संबोधित कैसे करेंगे, द रिसिपेंट, मतलब जो प्राप्त करता है recipient, when we are writing, जब हम लिख रहे होते हैं एन इनफॉर्मल लेटर, हम किसी इनफॉर्मल लेटर को जब लिख रहे होते हैं तो हम उसे कैसे संबोधित करेंगे। तो उसके लिए हम डियर सर मैडम लगाएंगे, माय डियर लगाएंगे, हेलो सर मैडम लगाएंगे या डियर मिस्टर लगाएंगे। तो जब हम किसी किसको लिख रहे होते हैं, जो रेसिपेंट होता है, जो हमसे जान पहचान का नहीं होता, उसे इनफॉर्मल लेटर लिख रहे होते हैं, तो क्या लगाएंगे उसके लिए, हम उसके लिए लगाते हैं डियर मिस्टर। तो हमारा जो ऑप्शन सही हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन ए सही। ना तो हम उसको हेलो सर और मैडम बोलेंगे, ना मिस्टर डियर बोलेंगे और ना ही डियर सर और मैडम बोलेंगे, ठीक है।
आठवां हमारा क्वेश्चन है एट विच प्लेस, किस स्थान पर विद लव, विद लव जो शब्द है हमारा किस स्थान पर कैन बी यूज, मतलब उपयोग में लाया जाता है in informal letter. Informal letter जब हम लिखते हैं तो जो विद लव है वो लेटर हम किस जगह यूज करते हैं। इनफॉर्मल लेटर आपको पता है किसके लिए लिखते हैं हम, फैमिली के लिए। तो फैमिली में जब विद लव लिखते हैं वो हम कहाँ पर लिखते हैं, विद लव आपने देखा होगा, बिल्कुल आपको जो लेटर लिख रहे हैं उसके लास्ट में लिखा हुआ दिखाई देगा कि क्लोजिंग में, मतलब एंड टाइम पर जब हम क्लोज कर रहे होते हैं उस टाइम पर हम क्या लिखते हैं, विद लव। तो हमारा जो इसका आठवें का सही आंसर हो जाएगा, करेक्ट आंसर, करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन ए, क्लोजिंग में लिखा जाता है। ठीक है, हमारा जो नमा है, नमा क्वेश्चन, नमा जो नमा क्वेश्चन है उसको देख लेते हैं। ए फॉर्मल लेटर, एक फॉर्मल लेटर शुड बी, मतलब should be to have the desired effect on the recipient, मतलब एक जब हम फॉर्मल लेटर लिखते हैं तो जो प्राप्त करता है उस पर वह अपनी छाप अच्छे से छोड़ सके, इसके लिए हम किस चीज़ का उपयोग करेंगे। ठीक है, कि अपने जो लेटर लिखेंगे उसमें किसी किसी चीज़ का उपयोग करेंगे। नंबर एक है in the proper format, proper proper format का उपयोग करेंगे। Be are to the point and relevant, मतलब उससे संबंधित लिखेंगे, और टू द पॉइंट मतलब जो घटना हो या फिर जो चीज़ लिख रहे हो, जिस चीज़ की शिकायत कर रहे हो, केवल उसके पॉइंट को ही लिखेंगे। ग्रामेटिकली करेक्ट मतलब ग्रामर सही होनी चाहिए उसकी, ऐसा लिखेंगे, मतलब ग्रामर में कोई गलती ना हो। और all of the, all of these, या फिर उसमें ये सारी ती, सारी तीनों चीज़ों का ये हम क्या करेंगे, ध्यान रखेंगे। किसके लिए, एक फॉर्मल लेटर किसके लिए, जो कि प्राप्तकर्ता पर कैसा असर डाले, एक अच्छा इफेक्ट डाले, मतलब एक असर अच्छा डाले। तो उसके लिए हम ये भी ज़रूरी है कि उसमें क्या होना चाहिए, प्रॉपर फॉर्मेट होना चाहिए, टू द पॉइंट भी लिखा होना चाहिए, और रिलीवेंट मतलब उससे संबंधित भी होना चाहिए जिस विषय में लिख रहे हैं, और ग्रामेटिकल भी अच्छा सही होना चाहिए, मतलब उसकी ग्रामर भी सही होनी चाहिए। इसलिए इसका आंसर हमारा क्या हो जाएगा, ऑल ऑफ द दीज, मतलब ये तीनों ही क्या है, सही है। तो उसके लिए हम कौन सा आंसर ऑप्शन चुनेंगे, ऑप्शन डी। तो इसका हमारा ऑप्शन डी जो है राइट आंसर हो जाएगा। हमारे दसवां है इन एक्वायरिंग, इन एक्वायरिंग मतलब एक्वायर करने में इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेशन जो सूचना उसको प्राप्त करने में, regarding admission, admission regarding and equipment, और जो उपकरण है उनसे रिलेटेड कॉस्ट है, जो इक्विपमेंट उपकरण की कॉस्ट मतलब प्राइस है उससे related, a type of the letter written is, जो हमारा क्या है एडमिशन से रिलेटेड या फिर जो उपकरण की प्राइस है उससे रिलेटेड जब लेटर हम लिख रहे होंगे, पत्र लिख रहे होंगे, तो लेटर राइट टाइप, कौन से टाइप का लेटर हम लिखेंगे।
तो वो इंक्वायरी लेटर होगा, कंप्लेंट लेटर होगा, या एडजस्टमेंट लेटर होगा, या फिर बैड लेटर होगा। तो जब हम इंक्वायरी के बारे में या फिर अपने एडमिशन के बारे में पूछ रहे होंगे तो हमारा कैसा लेटर होगा? जब हम किसी की इंक्वायरी, इक्विपमेंट है, एडमिशन है, इसके बारे में, एडमिशन के बारे में क्या लेंगे, किसी से जानकारी तो लेंगे, तो वो उसका आंसर क्या हो जाएगा, इंक्वायरी लेटर। जब हम अपने एडमिशन या फिर उपकरण की प्राइस वगैरह के बारे में पूछ रहे होते हैं तो वो कैसा हो गया, इंक्वायरी लेटर। और इसका इसलिए इसका ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, option A is the right answer. ठीक है, इसके बाद हमारा आ जाता है डी ग्यारहवा, which of these are the most common type of business letter. जो बिजनेस लेटर के जो कॉमन टाइप है, मतलब आ, सादा रूप में जो चलन है, चलन है वो किस टाइप का लेटर हम लोग किसमें लिखते हैं, बिजनेस लेटर में लिखते हैं। तो लेटर ऑफ है application, letter of है inquiry, letter of order, letter of adjustment. तो हम जो अपनी बिजनेस है उसके लिए लेटर किस रूप में लिखते हैं, उसका लेटर का जो बिजनेस लिखा जाता है लेटर ऑफ इंक्वायरी के रूप में। क्या करते हैं हम अपने जो जब कॉमन टाइप है उसका बिजनेस का, उसको किसमें लिखते हैं, लेटर ऑफ इंक्वायरी। तो हमारा इसका ऑप्शन हो जाएगा option B is right is the right answer. ठीक है, हमारा जो बारहवां क्वेश्चन है, which of these is not a type of letter of inquiry. इनमें से कौन सा प्रकार जो है इंक्वायरी, मतलब इंक्वायरी से संबंधित नहीं है। तो कौन सा जो है वो कौन सा है, जनरल इंक्वायरी, मतलब किसी चीज़ की जनरल इंक्वायरी किसके अंदर अंतर्गत नहीं आती, इंक्वायरी लेटर के अंतर्गत नहीं आती। पर्सनल इंक्वायरी किसके अंतर्गत नहीं आती, इंक्वायरी लेटर के। सेल्स एंड रिलेटेड या फिर स्टेटस। तो जो हमारा इंक्वायरी वाला लेटर है उसका कौन सा प्रकार नहीं है, पर्सनल पर्सनल इंक्वायरी जो है वो किसके अंतर्गत नहीं आती, हमारी लेटर ऑफ इंक्वायरी के टाइप के अंतर्गत नहीं आती। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, इसलिए इसका आंसर ही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। ठीक है, ई या डब्ल्यू रोकन गया। तो, तो हमारा जो तेरहवां क्वेश्चन है हम उसको देख लेते हैं, अपना थर्टीन क्वेश्चन देख लेते हैं। Which of the which of the seek information, मतलब इनमें से कौन सी इंफॉर्मेशन जो जानकारी है regarding purchase of a product, किसी भी प्रोडक्ट के खरीदने के लिए इनमें से कौन सी जानकारी जो है किससे संबंधित है, किसी भी प्रोडक्ट को खरीदने से संबंधित है। General inquiry, sales related inquiry, status inquiry या प्राइवेट इंक्वायरी। जैसा आपको दिख रहा होगा परचेस ऑफ ए प्रोडक्ट, या परचेस की बात कर रहे हैं किसी भी प्रोडक्ट की, तो वो किस में आएगा, सेल्स रिलेटेड इंक्वायरी के अंतर्गत आएगा। इसलिए हमारा कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, option C is the right answer. ठीक है, बकाया हमारी जो चारों हैं वो चारों ही गलत है।
अब हमारा जो चौदहवां क्वेश्चन है उसको देख लेते हैं। Which of these is not maintain in a letter of complaint. Complaint का जो लेटर लिखते हैं उनमें कंप्लेंट किसी चीज़ की शिकायत करने के लिए हम जो लेटर लिखते हैं तो उनमें कौन सी चीज़ है जो दिखाई नहीं देती, क्या चीज़ नहीं होती। Problem in the supply of goods, shortcoming in the supply of good, feature in the supply of good, fault in supply of goods. ना तो हम fault in the supply of goods का मेंटेन करते हैं कंप्लेंट करने में, ना ही शॉर्ट कमिंग का और ना ही प्रॉब्लम सप्लाई में। हम उसके फीचर के बारे में क्या है, feature in the supply of goods की कंप्लेंट क्या, कंप्लेंट को किस में लगाते हैं, लेटर ऑफ कंप्लेंट के अंतर्गत हमारा कौन सा आ जाएगा, हमारा ऑप्शन बी जो है वो लेटर ऑफ कंप्लेंट के अंदर अंदर आ जाएगा। शॉर्ट कमिंग जो वो क्या है, फीचर है जो in the supply goods, supply goods का जो फीचर है किसी भी चीज़ की वो किसके अंदर आता है, लेटर ऑफ कंप्लेंट के, और बकाया चार तीनों हैं वो इसके अंतर्गत नहीं आते, इसलिए हमारा कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, option C is the right answer. ठीक है, तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा। हमारा पंद्रहवा जो क्वेश्चन है, फिफ्टीन क्वेश्चन जो देखिए, where is the address of the company, मतलब किसी कंपनी का एड्रेस कंप्लेनिंग मेंटेन, मतलब कंप्लेनिंग कहाँ पर मेंटेन किया जाता है, कहाँ पर लिखा जाता है किसी भी लेटर में। टॉप लेफ्ट कॉर्नर मतलब लेफ्ट बाईं ओर कॉर्नर के बाईं ओर लिखा जाता है, कॉर्नर के दाईं ओर लिखा जाता है, टॉप मतलब ऊपर की साइड में कॉर्नर के बाईं या दाईं ओर, बटन लेफ्ट कॉर्नर, बॉटम मतलब बॉटम नीचे, नीचे, नीचे बाईं ओर या नीचे दाईं ओर। जो हमारा कंपनी का मेंटेन किया जाता है, किसी भी कंपनी का एड्रेस किया जाता है वो कहाँ पर किया जाता है किसी भी लेटर में, ऊपर दाईं ओर, ऊपर बाईं ओर या नीचे दाईं ओर या नी, बाएं, नीचे दाईं ओर। तो हमारे कंपनी को एड्रेस किया जाता है या मेंटेन किया जाता है वो कहाँ पर किया जाता है, टॉप राइट कॉर्नर में मेंटेन किया जाता है, ना ही उसको बॉटम में करते हैं और ना ही टॉप लेफ्ट कॉर्नर में करते हैं। इसलिए हमारा जो फिफ्टीन क्वेश्चन है उसका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, ऑप्शन बी कौन सा हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा, टॉप राइट कॉर्नर। सोलह हमारा जो क्वेश्चन है, where is the leave taking maintain in a letter of complaint. Complaint का जो लेटर लिखा जाता है उसमें भी लीव टेकिंग है वो कहाँ पर मेंटेन की जाती है, कहाँ पर लिखी जाती है। तो टॉप लेफ्ट में लिखते हैं, ऊपर बाएँ में लिखते हैं, ऊपर दाएँ में, नीचे दाएँ या नीचे बाएँ। तो जो हमारी कंप्लेंट की जो लीव टेकिंग होती है वो हम कहाँ पर लिखते हैं, ना तो हम बाएँ ऊपर बाएँ लिखते हैं और ना ही नीचे दाएँ, नीचे बाएँ और ना ही नीचे दाएँ, हम उसको लिखते हैं ऊपर दाएँ तरफ। क्या लिखते हैं, जो लीव टेकिंग होती है उसको कहाँ पर मेंटेन करते हैं, कहाँ पर प्रदर्शित करते हैं, कंप्लेंट लेटर में ऊपर दाईं ओर।
सत्तरवा देख लेते हैं, कंप्लेंट लेटर, कंप्लेंट का जो शिकायत का जो पत्र होता है शुड बी कॉल्ड किस नाम से या क्या कहलाया जाता है, किस नाम से जाना जाता है। उसको बैड लेटर कहते हैं, बुरा लेटर, या अपॉइंटमेंट लेटर, या रिजेक्शन लेटर, या क्लेम लेटर। तो इसमें कौन सा होगा? अपॉइंटमेंट लेटर होगा, क्लेम लेटर होगा, जिसमें जो हमारा सही आंसर जो होगा वो ना तो रिजेक्शन लेटर है, ना ही अपॉइंटमेंट लेटर कहलाता है। कौन सा? कंप्लेंट लेटर के बारे में बात कर रहे हैं, और ना ही बैड लेटर कहलाएगा। वो कहलाएगा, क्या कहलाएगा? एक क्लेम लेटर कहलाएगा। हम क्या कर रहे हैं? अपनी बात का क्लेम कर रहे हैं किसमें शिकायत करते हुए। इसलिए हमारा ऑप्शन जो है B is the right answer, जो बी ऑप्शन है वो सही आंसर इसका हो जाएगा। <clears throat> हमारा जो अठारहवां क्वेश्चन है, what should be an ideal ideal length, मतलब जो आइडियल लेंथ है, मतलब एक निश्चित या अच्छी जो लेंथ है, लंबाई है ऑफ ए कंप्लेंट लेटर, मतलब कंप्लेंट जो कर रहे होते हैं शिकायत पत्र की एक अच्छी आइडियल मतलब आदर्श लंबाई क्या होनी चाहिए, लेंथ मतलब उसकी लंबाई क्या होनी चाहिए, उसकी एक पेज की होनी चाहिए, दो पेज की होनी चाहिए, तीन पेज होनी चाहिए या चार पेज होनी चाहिए उसमें। तो हमारी जो आइडियल मतलब आदर्श लेटर है शिकायत पत्र का, ना तो उसमें दो पेज होनी चाहिए, ना तीन, ना चार। अगर शिकायत पत्र हो तो उसमें आइडियल जो लेंथ होनी चाहिए उसकी कितनी होनी चाहिए, एक पेज की होनी चाहिए, जिससे कि जो हम किसी को कंप्लेंट कर रहे हैं वो उसे आसानी से पढ़ सके और आपकी बात को टू द पॉइंट जान सके। ठीक है, तो ये थे हमारे लेटर लेटर राइटिंग के शॉर्ट क्वेश्चंस। और जैसे कि दो चैप्टर हमारे हो चुके हैं, एक पावर पॉइंट पावर पॉइंट वाला हो गया और एक आज लेटर राइटिंग वाला हो गया। तो उम्मीद है आप लोगों को ये वीडियो समझ में आई होगी और लेटर राइटिंग के आपके क्वेश्चन जो हैं आपको याद हो गए होंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारा जो चैनल है Paper Hacker उसको सब्सक्राइब करें। Thank you.